हेलो बच्चों, आज हम करेंगे कक्षा आठवीं गणित की प्रश्नावली 6.1 के प्रश्न संख्या 3 से।
प्रश्न संख्या 3 है, निम्नलिखित संख्याओं में से किस संख्या का वर्ग विषम संख्या होगा? बच्चों, सम और विषम संख्याएं क्या होती हैं पहले इस बारे में समझो। सम संख्याएं वो होती हैं जो संख्याएं दो से भाग हो जाएं। दो से भाग होने वाली संख्याएं क्या कहलाएंगी? सम संख्याएं। जैसे दो, चार, छः, आठ, दस, इस तरह से। तो वे संख्याएं जो दो से भाग होंगी वो सम कहलाएंगी। और विषम संख्याएं वो होती हैं जो संख्याएं दो से भाग ना हों, यानी जो संख्याएं सम ना हों वो कहलाएंगी विषम संख्या। जैसे एक है, तीन है, पाँच, सात, नौ, इस तरह से। अब इसमें पूछा है कि किस संख्या का वर्ग विषम संख्या होगा। तो बच्चों यहाँ पर आपने इन संख्याओं का वर्ग करके नहीं देखना है, बस आपने सिर्फ ये ध्यान रखना है कि जो सम संख्या होगी उसका वर्ग भी सम संख्या होगा और जो विषम संख्या होगी उसका वर्ग भी विषम संख्या होगा। ये आपने ध्यान रखना है। कोई भी सम संख्या आपके पास, आप उसका वर्ग करेंगे तो वो सम संख्या ही आएगी, और कोई विषम संख्या है उसका वर्ग करेंगे तो वो विषम ही आएगी। जैसे आप ले लेते हैं दो को, दो एक सम संख्या है, जब आप दो का वर्ग करेंगे तो चार आएगा, चार भी क्या है? सम है। आप लेते हैं तीन को, तीन एक विषम संख्या है, जब हम तीन का वर्ग करेंगे तो तीन का वर्ग आएगा नौ, तो वो भी क्या है? विषम। तो सम का वर्ग हमेशा सम आएगा और विषम संख्या का वर्ग भी विषम आएगा। ये आपने ध्यान में रखना है। प्रश्न संख्या तीन का पहला पार्ट करते हैं, चार सौ इकतीस। अब चार सौ इकतीस एक सम संख्या नहीं है, विषम संख्या है। क्यों विषम संख्या है? सम और विषम संख्या की पहचान कैसे करेंगे? अगर किसी संख्या में इकाई का अंक, ध्यान देना बच्चों, अगर किसी संख्या में इकाई का जो अंक है वो जीरो, दो, चार, छः, आठ ये हो तो वो होगी सम संख्या। अगर जो इकाई अंक है, इकाई अंक ज़ीरो है, दो है, चार है, छः है या आठ है, तो वो संख्या क्या होगी? सम संख्या, हो जाएगी सम। वो जो विषम संख्या होती है उसके अंदर जो इकाई का अंक होगा वो क्या होगा? एक, तीन, पाँच, सात, नौ, ये आएगा इकाई अंक विषम के अंदर। तो यहाँ पर चार सौ इकतीस जो है उसमें इकाई का अंक एक है, तो ये संख्या क्या है? विषम संख्या है। जिसका वर्ग करेंगे तो भी क्या आएगा? विषम आएगा। चार सौ इकतीस एक विषम संख्या है, इसका वर्ग भी क्या होगा? विषम होगा।
वर्ग भी विषम होगा। सेकंड पार्ट है 2826। बच्चों 2826 एक सम संख्या है। क्यों? क्योंकि इसमें इकाई अंक कितना है? छः। इकाई अंक कितना है? छः। तो ये हो जाएगी सम संख्या। तो 2826 एक सम संख्या है, इसका वर्ग क्या होगा? सम संख्या। तीसरा पार्ट है सात हज़ार सात सौ उनासी। अब इसमें संख्या में जो इकाई का अंक है वो है नौ, तो ये एक विषम संख्या है, तो इसका वर्ग भी क्या होगा? विषम संख्या। चौथा पार्ट है बयासी हज़ार चार। बयासी हज़ार चार में इकाई अंक चार है, तो ये क्या हो जाएगी? एक सम संख्या, तो इसका वर्ग भी क्या होगा? सम संख्या। क्यों? क्योंकि बयासी हज़ार चार एक सम संख्या है। तो यहाँ पर आपने इनको वर्ग करके नहीं देखना है, बस आपने सिर्फ ये देखना है कि उस संख्या में इकाई का अंक क्या है। अगर इकाई का अंक ज़ीरो दो चार छः आठ है तो वो संख्या होगी सम, और अगर एक तीन पाँच सात नौ है तो वो संख्या होगी विषम। सम और विषम की पहचान करने के बाद आपने सिर्फ ये सीधा ध्यान में रखना है कि जो संख्या सम है उसका वर्ग भी सम होगा और जो संख्या विषम है उसका वर्ग करने पर भी विषम संख्या ही आएगी। प्रश्न संख्या चार को पढ़ते हैं। निम्न प्रतिरूप का अवलोकन कीजिए और रिक्त स्थान भरिए। प्रश्न संख्या चार में हमें एक पैटर्न दे रखा है, उसको अच्छे समझना है और फिर उसके हिसाब से हमने आगे इसको खाली स्थान को भरना है। तो सबसे पहले देखिए इसको देखते हैं, हम समझते हैं इसको। ग्यारह का वर्ग एक सौ इक्कीस, ठीक है, यहाँ पर एक था, यहाँ पर भी एक था, ऊपर है वर्ग। तो क्या किया इन्होंने, यहाँ पर एक, यहाँ पर एक और यहाँ पर क्या गया बीच में दो, ठीक है। आगे है एक सौ एक, यहाँ पर एक है, यहाँ पर भी एक है, यहाँ पर एक रख दिया, यहाँ भी एक रख दिया। बीच में क्या था, वर्ग था, ये वर्ग बीच में दो है, ये यहाँ पे आ जाएगा। और फिर इसके दोनों तरफ ये जो जीरो थी, एक एक जीरो इधर आ जाएगी, एक जीरो इधर, एक जीरो इधर। एक हज़ार एक का वर्ग, एक रखेंगे यहाँ पर एक, यहाँ पर एक, क्योंकि सभी के अंदर देखो दोनों साइड में अंत में एक और एक है, एक एक, यहाँ पर भी एक और एक, और बीच में कितना है दो। ये जो वर्ग है ये कहाँ गया, बीच में। अब देखिए यहाँ पर कितनी जीरो हैं, दो जीरो, तो एक और दो के बीच में दो जीरो इधर, एक और दो के बीच में दो जीरो इधर आ जाएंगे। अब आगे इसी प्रकार एक और एक के बीच में यहाँ पर चार जीरो हैं, तो यहाँ पर एक रखा हुआ है, यहाँ पर एक पहले से दिया हुआ है, बीच में क्या है दो, यानी इस एक को हमने यहाँ लिख लिया, इस एक को यहाँ लिख लिया, वर्ग को हमने बीच में रख लिया। अब हमारा बच गया सिर्फ ज़ीरो। कितनी जीरो हैं? चार जीरो। तो ये चार जीरो कहाँ जाएंगी? एक और दो के बीच में। एक दो तीन चार और चार जीरो इधर आ जाएंगी, एक दो तीन चार, क्योंकि देखिए ऊपर यहाँ पर हमारे पास ग्यारह था, एक एक यहाँ रख दिया हमने, एक एक को हमने यहाँ रख दिया, वर्ग को बीच में ले लिया, यहाँ पर जीरो नहीं थी। आगे हमारे पास था एक सौ एक, एक को यहाँ रखा, एक को यहाँ रखा हमने, वर्ग था उसको हमने बीच में रख लिया है। फिर जितनी जीरो हैं उतनी ही जीरो दोनों तरफ एक और दो के बीच में हमें लिखते आ रहे हैं, ऊपर हमें दिया हुआ है। यहाँ पर थी दो जीरो, तो एक और दो के बीच में दो जीरो इधर, दो जीरो इधर। यहाँ पर है एक और एक के बीच में चार जीरो, तो एक और दो के बीच में चार जीरो इधर आ जाएंगी, चार जीरो इधर आ जाएंगी। इसी प्रकार अगला है, यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम एक को लिखेंगे इधर और लास्ट में इधर लिखेंगे एक को, क्योंकि देखिए प्रत्येक के अंदर क्या है, शुरू में और आखिरी में क्या है, एक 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 एक। तो यहाँ पर भी शुरू में एक और अंत में भी एक। अब जो वर्ग होता है उसको रखते हैं बीच में, यहाँ पर बीच में दो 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 दो, तो वर्ग हमारा आएगा बीच में। अब जितनी जीरो हैं उतनी ही जीरो दोनों तरफ लिख देते हैं एक और दो के बीच में। यहाँ पर हमारे पास जीरो हैं छः, तो एक और दो के बीच में छः जीरो इधर आ जाएंगी और छः ही जीरो इधर होंगी। तो ये हमारा पैटर्न है, वो प्रतिरूप है, वो पूरा हो जाएगा।